जय माता रानी दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Radha Krishna Official में। उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय श्री विष्णु जरूर लिखिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे माघ पूर्णिमा से संबंधित सभी महत्वपूर्ण बातें कि पूर्णमासी तिथि कब से शुरू हो रही है, कब समाप्त हो रही है, पूर्णिमा का व्रत कब करें, स्नान दान की पूर्णिमा कब है और उस दिन हमें कौन-कौन से कार्य है जो हमें ज़रूर करनी चाहिए और कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो हमें नहीं करना चाहिए और पूर्णिमा का स्नान दान का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। तो इसी के ऊपर आज का मेरा ये वीडियो है। तो वीडियो के लास्ट तक आप लोग बने रहिएगा, आप लोगों को संपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त होगी।
तो सबसे पहले
पहले बता दूं जो दोस्तों, जो ये माघ का पूर्णिमा है ना, जिसे माघी पूर्णिमा भी कहते हैं, वो भगवान सत्यनारायण भगवान को समर्पित है। तो इस दिन कितने लोग पूर्णिमा का व्रत करते हैं, जिनके करने से अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है और पूर्णिमा के व्रत करने से घर में सुख समृद्धि और धन की कमी नहीं होती है। तो जो लोग भी पूर्णिमा के दिन सत्यनारायण भगवान की पूजा करते हैं, कथा कहलाते हैं, उनके घर परिवार के ऊपर हमेशा विष्णु भगवान और माता लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहती है। इसलिए माघ पूर्णिमा का महत्व कुछ अलग ही होता है। और आप सबको तो पता ही है कि पूर्णिमा तिथि और अमावस्या तिथि जो होती है ना, वो बड़ा ही महान दिन होता है, क्योंकि कितने लोग माघ का स्नान भी करते हैं, जैसे कार्तिक स्नान करते हैं ना, ठीक उसी प्रकार से करते हैं। ज़्यादातर ये मतलब बुजुर्ग लोग करते हैं। तो बता दूं कि ये जो माघ का स्नान कब से शुरू होता है, तो पौष पूर्णिमा से लेकर के और माघ पूर्णिमा तक होता है। तो जो भी लोग माघ का स्नान करते हैं ना, वो पूर्णिमा के दिन अपना स्नान करके दान करके समापन कर देते हैं। उसके बाद से हमारा फाल्गुन मास शुरू हो जाते हैं। तो फाल तो हमें पूर्णिमा के दिन सत्यनारायण भगवान की कथा कहवानी चाहिए, सुननी चाहिए। और जो लोग व्रत करते हैं उन्हें तो ज़रूर कथा सुननी चाहिए। तो अगर आप कथा नहीं कहवा सकते हैं, व्रत नहीं रख सकते हैं, तो आप पूर्णिमा के दिन केवल विष्णु भगवान का पूजा कर लीजिए, क्योंकि आप उस दिन पूजा पाठ करके भी आप आधा फल प्राप्त कर सकती हैं। तो अब चलिए दोस्तों, बता देती हूँ कि पूर्णमासी तिथि कब शुरू हो रही है और कब समाप्त हो रही है और व्रत हमें किस दिन रखना है। तो बता दूं कि इस बार माघ पूर्णिमा का जो व्रत है वो 23 फरवरी को रखा जाएगा 2024 में, दिन है शुक्रवार। चलिए दोस्तों, बता दे रही हूँ कि पूर्णमासी तिथि कब शुरू हो रही है और कब समाप्त हो रही है। तो पूर्णमासी तिथि शुरू होगा तेईस फरवरी को शाम में तीन बज के छत्तीस मिनट पे शुरू होगा और पूर्णमासी तिथि समाप्त होगा। 24 फरवरी को 2024 में शाम के छः बज के तीन मिनट तक रहेगा, उसके बाद समाप्त हो जाएगा और दिन है शनिवार। तो बता दो कि पूर्णिमा का जो व्रत है ना, वो चंद्र उदय व्यापनी पूर्णिमा में किया जाता है। तो चंद्र उदय व्यापनी पूर्णिमा जो है वो 23 फरवरी को पड़ रहा है, क्योंकि पूर्णमासी तिथि 24 फरवरी को छः बज के तीन मिनट पर शाम में समाप्त हो जाएगा। तो जिसको व्रत करना है ना, वो तेईस फरवरी को करेंगे और माघ का स्नान दान जो होता है ना, वो चौबीस फरवरी को करना है, दिन है शनिवार। तो जिसको भी व्रत करना है वो तेईस फरवरी को करेंगे, क्योंकि तेईस फरवरी को चंद्र उदय मिल रहा है और चौबीस फरवरी को व्रत नहीं करना है, क्योंकि चौबीस फरवरी को शाम में छः बज के तीन मिनट पर पूर्णिमा तिथि समाप्त हो जा रही है। तो इसलिए अगर आप व्रत रख रहे हैं पूर्णिमा का, अगर चंद्रदेव को अर्घ नहीं देंगे तो मतलब सही नहीं होता है, अर्घ देना ही सबसे श्रेष्ठ होता है। तो इसलिए आप लोग व्रत तेईस फरवरी को ही रखेंगे। तो जो लोग व्रत रखते हैं तो कई लोग फलाहारी पर व्रत रखते हैं और कई लोग निर्जला व्रत रखते हैं। उसके बाद आप शाम में स्नान करके साफ स्वच्छ वस्त्र पहन के अच्छे से रेडी होके चंद्रदेव को अर्घ दे दीजिएगा। आप अपना अर्घ दे करके उसके बाद आप अपना व्रत खोल सकते हैं। तो जो व्रत करते हैं वो भी और जो नहीं करते हैं वो भी। तो जो व्रत करते हैं ना, तो वो तेईस फरवरी को खीर बनाएंगे अपने घर में और सत्यनारायण भगवान को, विष्णु भगवान को भोग जरूर लगाइएगा, या चौबीस फरवरी को ही बना करके लगा दीजिएगा। और विष्णु भगवान के भोग में आप लोग तुलसी पत्र डालना मत भूलिएगा, क्योंकि भगवान विष्णु के भोग में बिना तुलसी पत्र के ऐसा माना जाता है कि उनका भोग अधूरा हो रहता है। तो इसलिए आप लोग भोग में तुलसी पत्र जरूर डालिएगा। अब चलिए बता देती हूँ कि स्नान दान का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। तो देखिए, स्नान दान का जो शुभ मुहूर्त है ना, वो 24 फरवरी को सुबह से लेकर के और 6 बजे शाम तक स्नान दान की शुभ मुहूर्त है। आप सारे दिन स्नान दान कर सकते हैं और दिन पड़ा है शनिवार। तो पूर्णिमा जो है वो शनिवार के दिन पड़ा है स्नान दान का। तो जिनके ऊपर शनि की ढैया है या शनि ग्रह से आप परेशान हैं तो उस दिन पीपल वृक्ष की पूजा आपको जरूर करनी चाहिए, वो भी सूर्योदय से पहले कर ले और सूर्योदय के बाद हमें पूजा नहीं करनी है, नहीं तो आपको सही फल की प्राप्ति नहीं होगी, उल्टा ही आपको हानि ही मतलब मिलेगा, नुकसान ही होगा आपका। तो इसीलिए शनिवार के दिन हमें पीपल में जल देना चाहिए, सूर्योदय से पहले देना चाहिए। आप कभी भी शनिवार के दिन पीपल वृक्ष की पूजा करते हैं या जल देते हैं तो सूर्योदय से पहले दे दे, इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। अब चलिए अगला बात बता देती हूँ कि माघ महीने में आप सभी को तो पता ही है कि तिल का बड़ा ही महत्व होता है। तो आप लोग चाहे तो तिल का पूर्णिमा के दिन दान कर लीजिएगा और स्नान करें तो उसमें भी तिल डाल लीजिएगा, तिल से हवन कर लीजिएगा। कितने लोग नदी सरोवर में स्नान करने जाते हैं ना, जो लोग भी नदी सरोवर में स्नान करने जाएंगे तो वो लोग उस दिन सूर्य भगवान को जल जरूर देंगे, वो भी तिल डाल करके। और जो लोग घर में स्नान करें वो अपने बाल्टी के पानी में तिल और गंगा जल डाल करके और गंगा का स्मरण करते हुए अपने घर में स्नान करेंगे। तो पूर्णिमा स्नान दान की जो पूर्णिमा है वो शनिवार के दिन पड़ा है। तो एक बात और बता देती हूँ कि जिनके पति के ऊपर या बेटे के ऊपर शनि की ढाइया है, सरस्वती है, तो आपको पीपल वृक्ष की पूजा जरूर करनी चाहिए। चाहे वो बेटे के लिए माँ भी जल दे सकती हैं या पत्नी भी कर सकती हैं। अगर पुरुष देना चाहते हैं वो तो खुद भी दे सकते हैं। और एक बात और बता दूं कि पूर्णिमा के दिन हमें तुलसी जी की पत्ता नहीं तोड़नी है। अलग से आप लोग पूजा पाठ कर लीजिएगा, लेकिन तुलसी जी को तोड़िएगा मत, स्पर्श मत कीजिएगा। अगर आपको भोग में डालने के लिए तुलसी पत्र चाहिए तो या तो आप पहले तोड़ के रख लें, या आप जो नीचे गिरा है वो पत्ता उठा करके आप भोग में डाल दीजिएगा। अब चलिए बता देती हूँ दोस्तों कि हमें पूर्णिमा के दिन कौन से ऐसे कार्य है जो नहीं करनी है। तो देखिए, पूर्णिमा के दिन चाहे वो महिलाएं हो या लड़कियां हो, तो पूर्णिमा के दिन बाल नहीं धोना चाहिए और ना ही पूर्णिमा के दिन पीला सिंदूर लगाना चाहिए। हमारे यहाँ तो कोई भी सिंदूर नहीं लगाया जाता है, चाहे वो लाल हो या लिक्विड वाला हो या पीला हो। ऐसा माना जाता है ना कि पूर्णिमा के दिन सिंदूर लगाने से हमारा सुहाग मतलब जल्दी पूरा हो जाता है, इसलिए हम लोग नहीं लगाते हैं। बाकी आप अपने घर का नियम देख लीजिएगा, अगर आपके यहाँ लगाया जाता होगा तो आप लोग लिक्विड वाला लगा लीजिएगा या लाल वाला सिंदूर लगा लीजिएगा, लेकिन पीला वाला मत लगाइएगा, हमारे यहाँ नहीं लगाया जाता है। तो आप अपने घर का थोड़ा नियम देख लीजिएगा। अब चलिए अगला बात बता देती हूँ। तो देखिए, अगर आप लोग पूर्णिमा के दिन 24 फरवरी को अगर आप लोग नदी सरोवर में स्नान करने जाते हैं तब तो वो सबसे श्रेष्ठ है, क्योंकि पूर्णिमा और अमावस्या के दिन नदी सरोवर में स्नान करना सबसे श्रेष्ठ माना जाता है। लेकिन अगर आप लोग नहीं जा सकते हैं, अगर आपके आसपास में नदी सरोवर नहीं है, तो आप अपने घर में भी स्नान कर लीजिएगा। और घर में स्नान करके उसके बाद आप अपने घर में विष्णु भगवान का पूजा कर लें।
शिव जी की पूजा कर लें, ठीक। और पूर्णिमा के दिन दान जरूर कीजिएगा, इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा, चाहे वो अनाज हो या कपड़ा हो, ब्लैंकेट हो, ऊनी वस्त्र, मतलब कुछ भी आप लोग दान कर लीजिएगा। अगर मान लीजिए वो भी नहीं कर सकते हैं तो आप अपने हाथ से दस पाँच रुपया ज़रूर दान कीजिएगा और वो पैसा ले जा कर के कहीं दान पेटी में डाल दीजिएगा। लेकिन पूर्णिमा के दिन हमें दान ज़रूर करनी है। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही उपयोगी होगा और आप लोगों को इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तो कैसा लगा ये वीडियो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो का नया नोटिफिकेशन आप सभी के पास में सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, आपकी एक लाइक से मुझे बहुत ही मोटिवेट मिलता है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि हर किसी को पूर्णिमासी से संबंधित सभी बातों की जानकारी प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों, मिलती हूँ अगले वीडियो में किसी नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार।